Hello everyone welcome back to my mom's channel तो जैसा कि आप लोगों ने देखा कि दो तीन दिन से हम लोग ट्राई कर रहे थे लखनऊ जाने के लिए और हमको tickets मिल नहीं रहे थे confirm नहीं हो रहे थे। तो finally आज रात की हमारी ट्रेन है एंड confirm tickets है तो आज हम लोग लखनऊ जा रहे हैं रात को। तो ये हमारे बैग्स अभी तक पैक्ड हैं। ट्वेंटी सिक्स को हम लोग जाने वाले थे एंड तब से हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि अब शायद टिकट मिल जाए, अब confirm हो जाए। तो वो दो चार दिन जो भी है तो वो बैग्स पैक्ड ही रखे हुए हैं। हम लोगों ने उसको अनपैक किया ही नहीं कि शायद हो जाए, जब हो जाए तो चले जाएँगे बैग उठा के। तो आज हम लोग finally जा रहे हैं।
आज की tickets confirm होगी, ये सोचा ही नहीं था। हमने तो यही सोचा था कि tickets confirm आज भी नहीं होगी और हम अपने बैग्स अनपैक कर लेंगे, पर टिकट confirm हो गई तो हम जा रहे हैं लखनऊ।
आज सुबह के नाश्ते में मैंने बनाया था आटे का हलवा और आलू के पापड़, आलू के चिप्स फ्राई किए थे। और ये नाश्ता हमारी फैमिली में सभी को बहुत पसंद है। सुबह यही नाश्ता हुआ और मैंने थोड़े ज़्यादा से पापड़ और चिप्स तल लिए थे कि जैसे कभी बच्चों को लंच में खाना है या फिर ऐसे ही शाम में कुछ खाने का दिल करे हल्का फुल्का तो थोड़े ज़्यादा से फ्राई करके कंटेनर में रख लिए थे भर के। और गुप्ता जी चले गए ड्यूटी नाश्ते के बाद। हम लोगों ने चाय ली थी और बच्चों ने दूध लिया था थोड़ी देर बाद। और फिर वही रेगुलर सुबह के सब काम होते होते लंच की जब टाइम आया तो लंच के लिए यही रहता है क्या बनाया जाए। तो दालें तो ज़रूर मतलब दाल ज़रूर बनती है, जो दालें हैं उनमें से कोई अलग चेंज होती रहे वो अलग बात है। तो आज मैं उड़द की दाल, काली वाली, छिलके वाली दाल और उसमें थोड़ा सा मैंने डाला है चने की दाल। तो उड़द और चने की दाल मिक्स बना रही हूँ तो और मैंने सरसों का तेल गरम करने के बाद लहसुन की कलियाँ डाली हैं बारीक कटी हुई, जीरा डाला, हरी मिर्ची और साथ में हींग डाली है। हींग, जीरा, हरी मिर्ची, लहसुन और अदरक कद्दूकस किया हुआ। अदरक ज़रूर डालती हूँ मैं इस वाली दाल में। और टमाटर काट के डाला है, साथ में सूखे मसाले डाले हैं, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची और इसी टाइम पे मैंने नमक डाला है। अब सूखे मसाले और नमक डाल करके ना टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स करके भून लिया है, क्योंकि टमाटर थोड़ी देर सॉफ्ट हो जाए। और फिर ये जो मैंने दाल धो के रखी थी, उड़द की दाल और चने की दाल, वो मैंने मिक्स किया है। चने की दाल ऐसे अंदाज से देखो तो तीन चार चम्मच ही है और जो उड़द की दाल है वो पूरी पूरी हाफ़ कप दाल थी। तो बस दाल डाल करके भून लिया थोड़ी देर और फिर उसमें पानी डाल दिया।
इंडक्शन ऑन तो था ही, दो विसिल, तीन विसिल में दाल पक जाती है, लेकिन पहली विसिल जैसे तेज़ आँच में आई तो आँच धीमी करके उसको धीमी आँच में पकाया, क्योंकि उड़द की दाल को पकने में थोड़ा टाइम लगता है ना। अब इसके साथ दाल के साथ सब्ज़ी क्या बने, अभी फ़िलहाल कोई सब्ज़ी थी नहीं घर में हरी सब्ज़ियों में, तो मैंने सोचा आलू बनाते हैं। और वैसे तो पहले शुभी को आलू पसंद नहीं थे, पर अब ये छोटे छोटे Jeera Aloo फ्राई वाले उसको पसंद आने लगे हैं। अभी मैंने कढ़ाई में तेल गरम ही था, जो मैंने सुबह पापड़ चिप्स तले थे वो कढ़ाई रखी थी ना, तेल कम करने के बाद इसमें जीरा, हरी मिर्ची और हींग डाली है, साथ में थोड़ी हल्दी पाउडर। सिर्फ हींग जीरे से छौंके हुई है आलू बहुत अच्छे लगते हैं। हरी मिर्ची तो फ्राई फ्राई खाने में अच्छी लगती है और हल्दी नमक में ही ये सब्ज़ी तैयार हो जाती है। बहुत से लोग इसको आलू भुजिया भी कहते हैं और Jeera Aloo भी कहते हैं। छोटे बच्चों को टिफ़िन के लिए भी बहुत अच्छा लगता है, उन लोगों को पसंद आता है लंच बॉक्स में। और अभी मैंने धीमी आंच में रखी सब्ज़ी और जो चावल निकाले कुकर में धो के फिर चावल चढ़ा दिए और खीरा निकाला था फ्रिज से, उसे छील के काटूंगी। बस ऐसे ही लगातार काम, दाल पक रही है, सब्ज़ी पक रही है, बीच में हिला दिया, चावल का कुकर लगा दिया, खीरे का छिलका निकाल के ऊपर नीचे का हिस्सा निकाल के खीरा भी कट करके साइड में रख दिया। और सब्ज़ी हमारी भाप में ही पक जाती है धीरे धीरे ही, उसमें पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं। पानी डालने से ना फिर वो आलू की सब्ज़ी वैसा हो जाएगा, गीला हो जाएगा, ये तो फ्राई अच्छी लगती है ये। लास्ट में मैंने नमक डाला है और ब्लैक पेपर पाउडर और साथ में कुटी हुई लाल मिर्ची, रेड चिली फ्लेक्स ये मिक्स कर दिया। और इसमें सूखे मसाले कुछ भी मिक्स नहीं किया है, पूरी से आलू फ्राई फ्राई जो है ना वही खाने में अच्छे लगते हैं। छोटे छोटे से जितने छोटा साइज़ कट किया उतनी जल्दी वो सब्ज़ी पकेगी, आलू फ्राई होगा अच्छे से और ऊपर से कटा हुआ धनिया पत्ता डाल करके मिक्स कर लेना है। तो ये बहुत ही सिंपल सब्ज़ी दाल चावल के साथ ही ये ज़्यादा अच्छी लगती है स्पेशली। तो जब कोई सब्ज़ी नहीं है हरी सब्ज़ी तो फिर लगता है चलो आलू Jeera Aloo बना लेते हैं लंच टाइम पे, और रात में सब्ज़ी आ जाएगी तो फिर रात में सब्ज़ी बना लेंगे दूसरी कुछ। और गर्मी के दिन है, जैसे कुछ अगर पहले से प्री प्लान करो तो वो छोला राजमा और पनीर इनके सिवाय कोई गिनती नज़र आती नहीं है, मतलब यही बनता है घूम फिर के, और वो मन नहीं है मन खाने का, तो फिर यही सबसे अच्छा लगता है। और सब्ज़ी मैंने निकाल के डोंगे में ट्रांसफ़र कर ली थी। कुकर में जो दाल खोल के देखी तो काल दाल एकदम परफेक्ट पक चुकी है, क्योंकि मैंने उसको धीमी आंच में पकाया था, अच्छी बॉयल हो गई है। धीमी आंच में वो पकती रही ना इंडक्शन में, मैंने आटा वाटा गूँथा और इधर सब्ज़ी भी पक गई आलू की। और ये है हरे धनिया की चटनी, जो कि लंच टाइम पे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है दाल चावल के साथ। जैसे प्लेन भी दाल हो ना, तूर की दाल, उसके साथ भी वो अच्छा लगता है। ये तो फिर आज मसाले वाली दाल थी।
और लंच में गुप्ता जी भी खाने के टाइम पर आएँगे, लेकिन देर से आएँगे। मैंने यहाँ पर फुलके सेकने शुरू किए और बच्चों से बोला कि गरम गरम बना रही हूँ तो खा लो। तो मूड की बात रहती है ना, थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर बाद करते हुए, क्योंकि दूध भी थोड़ी देर से लिया ही था उन लोगों ने नाश्ते के बाद। तो वही एक डेढ़ बजे तक खाना खाते हैं बच्चे। बस रोटियाँ सेकती जा रही हूँ मैं। और जिस समय मैं रोटी सेक रही थी ना, इसी टाइम पे मैसेज आया था कि ट्रेन confirm हो गई है। मतलब सुबह से भी कुछ भी किसी को पता नहीं था कि ट्रेन confirm होगी भी कि नहीं, क्योंकि चार दिन से रोज़ ट्रेन टिकट होते थे और रोज़ उम्मीद होती थी कि शायद ये <laughs> वाली टिकट इनकी confirm हो जाएँगी। रोटी सेकते टाइम ही शुभी ने बताया कि मैसेज आ गया है और पीएनआर नंबर ये है और ये वाली हमारी बर्थ confirm हो गई है, ये सीट्स हैं, बड़े खुश हैं बच्चे। और जैसे ये सुना, भूख लगाई उनको। <laughs> हाँ ठीक है मम्मी, अब खाना खा लेते हैं। चलो लो भाई, खाना खाओ और लंच से हम भी अपनी रसोई निपटाएँ। अभी मतलब मैंने बनाया ही था खाना, बच्चों को थाली लगा के परोसा और टेबल पे सारा खाना रख दिया, फिर पूरा काउंटर टॉप क्लीन किया, सारे बर्तन धुल रही हूँ और बर्तन धुलते धुलते इन लोगों से बातें हो रही हैं सारी, फिर जो भी बातें करनी है ट्रेन से रिलेट और खाना इनका होता जा रहा है। तो ये वाली टाइमिंग थी बच्चों को खिलाने के बाद फिर पूरा काउंटर टॉप क्लीन हो चुका था। इन लोगों ने अपनी अपनी थाली निकाल, जैसे खाना खा लिया ना, धो लेते हैं। मैं इसलिए ये सारे बर्तन धो लेती हूँ ना, फिर ये लोग अपनी थाली जब हाथ धोने आते हैं थाली रखते हैं तो हाथ धो के थाली भी रख देते हैं। मैं भी खाना खा के फुर्सत हो गई थी और दोपहर में फिर देर से आए थे गुप्ता जी और उनके खाने होने के बाद फिर दरवाज़ा वरवाज़ा बंद।
आज तो मतलब दोपहर में मैं ऐसा सोई ना, इतनी गहरी नींद में करवट बदल बदल के दोपहर के समय में आज बहुत गहरी नींद सोई हूँ। छः बजे के बाद भी ऐसा लग रहा था कि अभी और सोना है, जैसे रात में सोते हैं वो वाले हाल थे। बच्चे भी जगा नहीं रहे थे कि बड़े दिनों बाद मम्मी आज सोई हैं तो इन्हें सोने दिया जाए। फिर उठी हूँ, फिर चाय वाय पिया है और शुभम ने आज कोल्ड कॉफ़ी बनाई थी, दोनों भाई बहनों ने कोल्ड कॉफ़ी पिया है। तो अब है कि रात के खाने के लिए क्या बनाऊँ तो अभी बच्चे कह रहे हैं भूख नहीं है और ट्रेन तो ग्यारह बजे की है। अभी इन लोगों के लिए बना देती हूँ थोड़े पॉपकॉर्न माइक्रोवेव में। उसके बाद अभी चल रहा है क्या सब्ज़ी बनाऊँ।
माइक्रोवेव में तो पॉपकॉर्न तीन मिनट में ही बन जाते हैं, दो से तीन मिनट में। बस ये वही वाले कॉर्न है जो मैं कुकर में पॉपकॉर्न बनाती हूँ हमेशा। थोड़े से कॉर्न लिए ये माइक्रोसेफ बाउल में और हल्दी, नमक और थोड़ा सा तेल। वैसे तो पता है ड्राई ही बना के वो ज़्यादा अच्छे बनते हैं सच पूछो तो, लेकिन उसमें फिर टेस्ट नहीं आता बच्चों को तो फिर इसलिए हल्का सा उसमें हल्दी और नमक और तेल डाल करके रख दिया माइक्रोवेव के लिए। दो मिनट या तीन मिनट में ही बन जाते हैं। तो ये पॉपकॉर्न बन गए। शाम को कॉफ़ी पी चुके थे ये लोग मतलब मैं सो रही थी तभी हुआ और अभी मैंने बनाए हैं। और ट्रेन के लिए वो चिप्स वगैरह तो सब उनका बाज़ार के रेडीमेड वाले सब रहते ही हैं। थोड़ा थोड़ा घर का भी सामान दे दूँगी।
अब जब आज ही इनका हुआ है confirm और अभी गुप्ता जी ड्यूटी से आए हैं तो तोरई लेके आए हैं। आजकल बस लौकी, तोरई और कद्दू अगर अच्छा दिखता है तो कद्दू आ जाए, बस यही सब्ज़ियाँ हैं। तो कढ़ाई में तेल गरम होते ही जीरा डाला है मैंने और लाल सूखी मिर्ची और हल्दी, हींग और बस तुरई डाल दी है, नमक डाल करके मिक्स कर दिया। और सच कहूँ तो मुझे मतलब जैसे रात में थोड़ा सा बनाना है क्योंकि दाल रखी हुई है, जो दिन में दाल बननी थी, दाल रखी हुई है, चावल भी बचे हुए हैं और थोड़े से आलू जीरा भी रखे हैं। अब ये है कि तोरई की सब्ज़ी आई तो मैंने तुरंत उसे उठाया, छीला काटा और छौंका, एक तरफ आटा गूँथा कि एक तो ये जल्दी बनती है रसोई, तरोई की सब्ज़ी, लौकी की सब्ज़ी फटाफट बनती हैं, कोई तामझाम नहीं करने होते हैं, छीलो काटो छौंको। और हरी सब्जियां गरम गरम खाने में अच्छी लगती हैं गर्मी के दिनों में, रात में जैसे खाना है। और दिन की जो दाल है वो तो गरम करूँगी ही, मसाले वाली दाल है उड़द की। ये सब्ज़ी पक गई, जितनी देर मैंने आटा वाटा गूँथा तुरंत सब्ज़ी पकती है। बस लास्ट में कटा हुआ धनिया पत्ता और दो चम्मच घी डाल दिया, मिक्स किया। और टाइम भी हो रहा था साढ़े आठ बजे, आठ बजे तो आए हैं गुप्ता जी, बस अभी आए हैं। और मैंने तुरंत छौंकी, ये सब्ज़ी बन गई, उनका भी हाथ मुँह धुल के चेंज किया। और बस मैंने कहा मैं खाना बना रही हूँ, जल्दी जल्दी सब लोग खाओ। हालांकि ट्रेन उनकी लेट है और ट्रेन की टाइमिंग है सब ग्यारह बीस, तो वो और लेट होने वाली है, तो confirm रहता ही है हमेशा। तो बस यहाँ रोटियाँ सेकी और घी लगा के मैंने मतलब कुछ कैसरोल में नहीं रखा, सीधे प्लेट लगाने को बोला शुभी को, चलो निकालो प्लेट, क्योंकि जो लेफ़्ट ओवर खाना रहता है वो भी निपटाना रहता है ना। तो दाल गरम की, किसको शुभम ने दाल चावल बोला, सिर्फ दाल चावल खाएंगे, शुभी को दाल रोटी और सब्जी और गुप्ता जी को सबको खाना परोसा। और इसके बाद अंदाज़ भी रहता है ना कि अब सबका हो गया कि मैंने अपनी रोटियां सेकी कि गैस बंद करो, समेटना है। और इसी तरीके से काम रात का बहुत ही जल्दी हो गया, मतलब कुछ पता ही नहीं चला। हालांकि सो के उठी थी, वो जो पिटारा सुबह वाला था वो बस पूरा समेटा ही था, पूरा फुल बास्केट था <laughs> बर्तनों का। और ये अभी शाम का हो गया रसोई का, बना कुछ नहीं है, केवल सब्जी रोटी बनी है और ये पॉपकॉर्न और ये बच्चों ने जो कॉफ़ी बनाई थी। मैंने चाय भी पी थी शाम को उठ के, सर तो जैसे लगता है ना सो के उठो तो चाय पीने के बाद थोड़ी सी राहत। बैठे रहे घंटों, बातें बातें होती रही। और उसके बाद जब टाइम हुआ ट्रेन का तब चलते हैं, जो टाइम होती है उसके पहले घर से निकलना पड़ता ही है, मजबूरी है भाई, भले ट्रेन वहाँ पे लेट हो जाए वो उसकी मर्जी। <laughs> ग्यारह बीस की ट्रेन थी तो मुझे लग रहा है साढ़े दस के बाद से ही शुरू हो गया था, चलो चलो चलो। फिर गए नीचे, फिर सब सामान रखा, पैकिंग तो जो बच्चों ने बताया वही हाल था सच में, चार दिन से बैग उसी तरीके से <laughs> कोने में लगे पड़े थे। और ये हमारा भुसावल का रेलवे स्टेशन, बहुत ही सुंदर साफ़ सुथरा। ये देखो भुसावल मतलब फेमस ही है रेलवे के लिए, बाकी कुछ पूरा शहर गंदा मिलेगा आपको हर जगह <laughs> गंदगी और मतलब कुछ छोटा सा ही है, कुछ है नहीं भुसावल में, लेकिन हाँ स्टेशन के नाम पे फेमस है, जंक्शन है ना, सारी ट्रेन यहाँ से बॉम्बे के रूट की सारी ट्रेनें, ऑलमोस्ट सारी ट्रेनें यहाँ रुकती ज़रूर है, चाहे कोई किसी ट्रेन का चाहे सेकंड्स का ही स्टॉप हो, मिनट का ही स्टॉप हो, लेकिन रुकती हैं, ऐसा सुना है मैंने, बहुत ज़्यादा मुझे नहीं पता है। और बस हम लोग आए और सीधा प्लेटफॉर्म। अब भैया ये था कि आजकल नेट में तो प्लेटफॉर्म दिखाते हैं, सब लोग उसी से देख लेते हैं। उसमें सिक्स नंबर दिखा रहा था। जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ तो कुछ आसार नहीं लग रहे थे, डिस्प्ले में नहीं था। फिर पूछा मैंने एक दो लोगों से तो उन्होंने बोला कि आठ नंबर पे आएगी। तो ये हुआ कि सात आठ एक साथ है और पाँच छः बगल ही में है, चलो यहीं खड़े हो जाते हैं, चार लोग हैं, अगर ट्रेन उधर आई तो दौड़ते भागते जाएंगे, वहाँ आप क्या ही कर सकते हैं। लेकिन वो आठ पे ही आई थी और थोड़ी देर रुके, फिर थोड़ी देर ऐसे करते करते साढ़े बारह बजे बच्चों की ट्रेन आई और ये लोग लखनऊ जा रहे हैं। तो सीतापुर एक्सप्रेस करके ट्रेन, जब टिकट है जो उसमें सीतापुर एक्सप्रेस लिखा है, लेकिन ट्रेन में देखो लिखा है एल टी टी लोकमान्य तिलक से ये Sitapur express, super fast express ये है। और जो अनाउंसमेंट हो रही थी वो दूसरा नाम करके हो रही थी, लोकमान्य तिलक से लखनऊ के जाने वाली सुपर फास्ट। <laughs> कई सारी ट्रेनों के नाम हैं और वो अलग-अलग हैं, ज़रा से मैं इसमें नंबर में चेंज हो जाए तो पता चला यहाँ से वहाँ भागते चले जाओ, वो चीज़ रहती है। अभी भी इतने साल हो गए जर्नी करते हुए, तब भी ये छोटी-छोटी चीज़ों में अभी भी डर बना ही रहता है ट्रेन में बैठने और बिठाने से पहले तक। बस बच्चे बैठ गए आराम से, ए वन में था इनका टिकट। बाय बाय, चले गए बच्चे। <laughs>